29 मार्च 2025 ये तारीख आज सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। कोई कहता है कि इसी दिन भारत पर परमाणु हमला होगा, कोई कहता है कि इसी दिन रशिया यूएस एवं यूरोप पर परमाणु हमला करेगा, कोई कहता है कि इसी दिन जगन्नाथ धाम डूब जाएगा, कोई कहता है कि इसी दिन महाप्रलय के द्वारा kaliyug समाप्त हो जाएगा। हैरानी की बात यह है कि इन सभी बातों को bhavishyamalika के साथ जोड़ा जा रहा है, जबकि जो लोग इन बातों को कह रहे हैं ना ही उन्हें ओडिया भाषा आता है, ना ही उन्होंने अपने पूरे जीवन काल के अंदर bhavishyamalika का एक भी असली ग्रंथ देखा है, ना ही उन्हें पता है कि इन ग्रंथों का रचना करने वाले Panchasakha असल में कौन थे। 29 मार्च 2025 के दिन कुछ बड़ा अवश्य होगा, परंतु बाहर नहीं बल्कि हमारे अंदर।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
जय जगन्नाथ। चार युगों को मिलाकर एक महायुग बनता है और अभी तक ऐसे 51 महायुग हो चुके हैं, यानी वर्तमान हम 52 में में पहुंच चुके हैं। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि अभी तक 51 kaliyug बीत चुके हैं और वर्तमान हम 50 सेकंड में पहुंच चुके हैं। ये एक निरंतर चलने वाला साइक्लिक प्रोसेस है, परंतु अभी का kaliyug थोड़ा अलग है, क्योंकि अभी हम समय के पहिए में मध्य भाग पर पहुंच चुके हैं और इसी कारण अभी का kaliyug एक महाकलयुग है। इस महाकलयुग में 5 भाग होते हैं: त्रेता कली, द्वापर कली, घोर कली, अनंत कली एवं सत्य कली। आज 2024 में अनंत कली चल रहा है और 29 मार्च 2025 के दिन सत्य कली का आरंभ होने वाला है। bhavishyamalika के कालो निर्घंट ग्रंथ में संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि जब 29 मार्च 2025 के दिन शनि पूर्ण रूप से मीन राशि में प्रवेश हो जाएंगे, तब मनुष्यों के अंदर एक बड़ा परिवर्तन दृश्यमान होगा, जो परिवर्तन आगे चलकर satyayuga के आरंभ का कारण बनेगा। परंतु आप सब पूछते रहते हैं कि अभी तक परमाणु युद्ध आरंभ नहीं हुआ है, अभी तक भारत में युद्ध आरंभ नहीं हुआ है, अभी तक सुनामी भी नहीं हुआ है, ना ही पृथ्वी से कोई एस्टेरॉयड टकराया है, तो फिर अचानक बिना विनाश के ही satyayuga का पहला चरण यानी सत्य कली कैसे आरंभ हो सकता है? जब आप नेशनल हाईवे पर गाड़ी के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं तो बीच-बीच में आपको अनेकों प्रकार के साइन बोर्ड्स दिखते हैं, जैसे कि पुरी अभी 30 किलोमीटर दूर है, अयोध्या अभी 120 किलोमीटर दूर है, पेट्रोल पंप राइट साइड में 5 मीटर दूर है इत्यादि। ये सभी साइन बोर्ड कुछ ना कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों का जानकारी देते हैं, जो कि उस रास्ते में आगे आने वाले होते हैं एवं जिसका जानकारी उस रास्ते पर चल रहे प्रत्येक व्यक्ति के लिए आवश्यक है। ठीक वैसे ही bhavishyamalika में प्रत्येक घटना से जुड़े संकेत लिखे हैं, जो कि उसी साइन बोर्ड के तरह ही हमें आने वाले भविष्य का सटीक जानकारी देते हैं। मीन राशि में शनि एक वैसा ही संकेत है और भी स्पष्ट कहूं तो kaliyug के अंत का अंतिम संकेत है।
2 नवंबर से लेकर अगले ढाई वर्षों के लिए अपने मन को तैयार कर लें, विपरीत परिस्थितियों के लिए स्वयं को प्रस्तुत कर लें, क्योंकि अगले ढाई वर्षों के अंदर हर वो भविष्यवाणी पूरा होने वाला है जो Bhavishya Malika के ग्रंथों में लिखा है। 2022 में कहा था कि रशिया यूक्रेन का युद्ध होने वाला है, हो गया। 2023 में कहा था कि इजराइल अरब देशों के बीच युद्ध होने वाला है, हो गया। 2024 में कहा था कि रेड सी में संग्राम होने वाला है, हो गया। Bhavishya Malika को समझना बच्चों का खेल नहीं, और जो इस पवित्र ग्रंथ का नाम लेकर अपने मन से कुछ भी वीडियो बनाकर डाल रहे हैं, अब उनका खैर नहीं, क्योंकि 2 नवंबर के दिन शनि के मीन राशि में प्रवेश होने का प्रक्रिया शुरू हो जाएगा। साथ ही कलिग्रासित लोगों का जीवन नर्क बनना आरंभ हो जाएगा। इसको पॉइंट बाय पॉइंट समझने का प्रयास करते हैं, पर उससे पहले फॉलो या सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए एवं ऑल नोटिफिकेशंस को सिलेक्ट कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो आप तक हर दिन समय पे पहुंच सके। यदि इस परिवर्तन को राजनीतिक दृष्टिकोण से देखें तो Bhavishya Malika में 2024 को लेकर जैसा लिखा था और मैंने उन्हें डिकोड करके जैसा कहा था, ठीक वैसे ही भारत में कांग्रेस का पतन हो चुका है। हिमाचल एवं कर्नाटका जहां पर कांग्रेस का शासन है, वहां का अर्थव्यवस्था एवं सामाजिक व्यवस्था पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है। आम आदमी पार्टी भी विलुप्त होने के कगार पर पहुंच चुका है। पंजाब एवं दिल्ली का हाल आज देशवासियों से छुपा नहीं है और केजरीवाल पर इतने सारे केसेस लग चुके हैं कि अब उसका पूरा जीवन कोर्ट एवं जेल में ही बीत जाएगा। भारत का सबसे पढ़ा लिखा ज्ञानी गुणी लोगों का राज्य केरला कम्युनिस्ट सरकार के शासन तले आज फाइनेंशियली कोलैप्स हो चुका है और आतंकवादियों का होम ग्राउंड भी बन चुका है। समाजवादी के अधिकतर नेता जेल में पड़े हैं, कुछ का एनकाउंटर हो चुका है और जो बचे कुचे उछल कूद कर रहे हैं वो भी कुछ दिनों के बाद सीधे हो जाएंगे। स्थिति ऐसा है कि 23 साल तक ओडिशा पर लगातार शासन करने वाला बीजेडी आज टूटकर बिखर चुका है। यहां तक कि बीजेपी ने जहां-जहां हिंदुओं के साथ पक्षपात किया था वहां पे उसको सबक भी मिल चुका है। इसी कारण आज मंच पर से चिल्ला चिल्ला कर बोला जा रहा है कि बटोगे तो कटोगे। हाँ, आपके राजनीतिक विचार अलग हो सकते हैं, आपके सोच विचार करने का तरीका भी अलग हो सकता है, परंतु सच तो सच ही होता है जिसको आप चाहकर भी बदल नहीं सकते। 2024 चुनाव आरंभ होने से पहले ही मैंने कह दिया था कि पूरा का पूरा विपक्ष समाप्त हो जाएगा और जो भी विरोध करेगा सबसे पहले उसी का विनाश हो जाएगा। ये तो हो गया अंदरूनी राजनीति का बात। अब थोड़ा भू राजनीति यानी जियोपॉलिटिक्स पर भी नजर डालते हैं। कतार ने आंख उठाया था, अभी वो झुककर बात करता है। कनाडा ने आंख उठाया था, आज उसका बर्बादी शुरू हो चुका है। मालदीव्स ने आंख उठाया था, आज उसका देश भारत के द्वारा दिए गए भीख पर चल रहा है। श्रीलंका उछल रहा था, आज उसका फाइनेंशियल गारंटर भारत बन चुका है। पाकिस्तान तहस नहस हो चुका है। बांग्लादेश कुछ ही दिनों का मेहमान है।
Germany, Spain, France, Italy, UK जो कभी भारत को सपेरों का एवं गरीबों का देश कहते थे, आज आपस में भारत से व्यापार करने के लिए लड़ाई कर रहे हैं। चाहे वो ब्रिक्स हो या एससीओ या फिर जी सेवन, आज हर एक जियोपॉलिटिकल संगठन भारत को सम्मान देता है एवं श्रेष्ठ शक्ति के रूप में मानता है। परंतु वर्तमान के समय पर जारी ये परिवर्तन केवल राजनीति तक ही सीमित नहीं है, बल्कि पृथ्वी के जियोग्राफी एवं वेदर में भी बड़े-बड़े बदलाव हो रहे हैं। सहारा डेजर्ट में बाढ़, अमेज़न में सूखा, आर्कटिक एवं अंटार्कटिक में मेल्टिंग ग्लेशियर्स, लगातार शिफ्ट हो रहे टेक्टोनिक प्लेट्स, इतिहास के सबसे विनाशकारी समुद्री तूफान, इतिहास के सबसे विनाशकारी भूकंप, इतिहास के सबसे विनाशकारी वाइल्ड फायर, यहाँ तक कि इतिहास के सबसे प्रलयंकारी बाढ़ आज के समय पर हो रहे हैं, वो भी एक दो जगहों पर नहीं बल्कि संपूर्ण पृथ्वी पर। एक ही दिन में छह ऋतु यानी छह अलग-अलग प्रकार के मौसम अनुभव हो रहे हैं। गर्मियों के मौसम में इतना गर्मी हो रहा है कि मानो सब कुछ जलकर राख हो जाएगा। ठंडियों के मौसम में इतना ठंड हो रहा है कि मानो सब कुछ जम जाएगा। बारिश के मौसम में इतना बारिश हो रहा है कि मानो सब कुछ डूब जाएगा। ये सब सामान्य नहीं है, ना ही ऐसा kaliyug के इतिहास में पहले कभी हुआ था। परंतु परिवर्तन का ये कहानी यहीं पर समाप्त नहीं होता। आज एक एक करके नए नए वॉर फ्रंट्स खुलते जा रहे हैं, जिसका एक के बाद एक देश हिस्सा बनते जा रहे हैं। हर दिन बम गोले बारूद के कारण हजारों की संख्या में लोग मारे जा रहे हैं। हर दिन एक नया शहर तबाह हो रहा है, फिर भी युद्ध रुकने की जगह और अधिक भीषण हो रहा है। युद्ध के बाद आता है बीमारी, वो भी एक दो नहीं बल्कि असंख्य अनजान बीमारी जिनका नाम आज तक किसी ने सुना नहीं था। कोरोना के बाद विश्व में अनेकों प्रकार के रहस्यमय बीमारी आ चुके हैं, जैसे कि Chinese flu, avian flu, mpox का नया वेरिएंट, चांदीपुरा वायरस इत्यादि। और आज जब ग्लोबल वार्मिंग एवं क्लाइमेट चेंज अपने सबसे गंभीर स्थिति में पहुंच चुके हैं, तो ऐसे और भी असंख्य बीमारियों के फैलने का संभावना बहुत ही अधिक बढ़ चुका है। यदि आप इस परिवार के पुराने सदस्य हैं तो आपको ये सब अवश्य याद होगा, क्योंकि मैंने इन सब के विषय में इनके आरंभ होने से पहले ही बता दिया था। अब आता है सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन, जिसके बिना kaliyug का अंत एवं satyayuga का आरंभ असंभव है। आज से 10-20 साल पहले भारत में सनातनी घुट घुट कर जीते थे। साधु संतों को सभा करने के लिए भी अनुमति नहीं दिया जाता था। पूरे देश में केवल वही लोग आनंद में थे जो त्रिजटा वंश यानी गांधी परिवार एवं जिहादियों का चमचागिरी करते थे। बाकी सब कीड़े मकोड़ों की तरह कुचले जाते थे। परंतु आज सब कुछ बदल चुका है। 500 वर्षों के बाद आज अयोध्या में पहली बार एक ऐसा दीपावली मनाया जा रहा है जिसमें स्वयं मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम विराजमान है। टेंट में नहीं, किसी मस्जिद के नीचे दबकर भी नहीं, बल्कि अपने भव्य प्राचीन एवं मूल धाम में। हिंदू समाज एक एक करके अपने प्राचीन मंदिरों को रिक्लेम कर रहे हैं। साधु संत देश का नेतृत्व कर रहे हैं। हर एक त्योहार, हर एक पर्व धूमधाम से मनाया जा रहा है और जिहादियों को उनके ही भाषा में जवाब भी दिया जा रहा है।
यानी आज परिवर्तन आरंभ हो चुका है और ये परिवर्तन हमारे आंखों के सामने हो रहा है, जो कि स्पष्ट रूप से मीन शनि का प्रमाण भी दे रहा है। 29 मार्च 2025 के दिन भी एक ऐसा ही बड़ा परिवर्तन होने वाला है, परंतु बाहर वातावरण में नहीं, बल्कि शरीर के अंदर, मन एवं आत्मा में। इसी दिन सत्य कली का आरंभ होने वाला है, यानी अधिक से अधिक लोग धर्म के मार्ग पर आने के लिए मजबूर होने वाले हैं। समाज में एक अदृश्य सकारात्मक ऊर्जा का संचालन होने वाला है, जो ऊर्जा सनातनियों को आगे के संघर्ष में विजयी होने के लिए सहायता करेगा। सरल भाषा में कहूं तो 29 मार्च 2025 के बाद भारत और उस भारत में रह रहे सनातनी और न झुकने वाले हैं, ना ही किसी से सहायता का भीख मांगने वाले हैं, बल्कि अब संपूर्ण पृथ्वी पर अपना सुप्रीमेसी एस्टैब्लिश करने वाले हैं। इसका विरोध किया जाएगा, इसको कुचलने का प्रयास भी होगा, परंतु अब ये सब काम ना आएगा, क्योंकि मैं जिस अदृश्य शक्ति के विषय में कह रहा हूं वो शक्ति कोई और नहीं बल्कि स्वयं अंतिम अवतार kalki है। क्या आप बता सकते हैं कि इस बार अयोध्या में दीपावली के अवसर पर कुल कितने दिए प्रज्वलित हुए हैं? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि अभी तक भारत में जितने भी भूकंप हुए हैं उनमें से सबसे अधिक विनाश कौन से भूकंप में हुआ है? सही उत्तर है 2005 का कश्मीर अर्थक्वेक, जिसमें 1 लाख के करीब लोगों का मृत्यु हो गया था। विजेता है सत्यम अग्रवाल। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच सके। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।